Hi friends, welcome to my channel my food recipes. आज मैं आप लोगों के साथ kfc style fried chicken की रेसिपी शेयर करूंगी। फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि मेरी रेसिपी आपको मिल जाए अपलोड होते ही। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है half K G boneless chicken. Chicken को इसी तरह काट के अच्छे से क्लीन कर लिया है। आप अपने हिसाब से पीस को छोटा या बड़ा कर सकते हो। और चाहिए दो एग, वन फोर्थ कप मैदा, रिफाइंड ऑयल, एक टीस्पून सोया सॉस, स्वाद के अनुसार नमक, हाफ टी स्पून लहसुन पेस्ट, हाफ टी स्पून अदरक पेस्ट, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा salt, one fourth cup cornflour, मैदा भी वन फोर्थ कप है। चिकन को मैरिनेट करने के लिए इसमें डाल दिया soya sauce, two teaspoon refined oil, आप चाहे तो ऑयल ज़्यादा या कम कर सकते हो, लहसुन पेस्ट, अदरक पेस्ट, स्वाद के अनुसार नमक और काली मिर्च पाउडर डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब इसको आधा घंटा के लिए रेस्ट में रखना है। एग में थोड़ा नमक डाल के अच्छे से बीट कर लूँगी। इसी तरह अच्छे से बीट कर लिया है। अब इसको साइड में रख दूँगी। अब एक प्लेट में डाल दूँगी मैदा, कॉर्नफ्लोर। अब इस दोनों को एक साथ अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब इसको इसी तरह प्लेट में स्प्रेड कर देना है। आप चाहे तो मैदा स्किप करके सिर्फ कॉर्नफ्लावर यूज कर सकते हो। अब ये मैरिनेटेड चिकन को एक एक करके लेके फेंटा हुआ एग में डिप कर लूँगी। फिर उसके बाद मैदा और कॉर्नफ्लावर मिक्सचर में कोट कर लूँगी। मैंने एक साथ सारे के सारे चिकन को डिप करके मैदा और कॉर्नफ्लावर मिक्सचर में कोट कर लिया है। आप चाहे तो एक एक करके भी कोट कर सकते हो। इसी तरह अच्छे से कोट कर लूँगी। मैंने इसी तरह अच्छे से सबको एक साथ डिप करके कोट कर लिया है। आप चाहे तो एक एक करके भी डिप करके कोट कर सकते हो। अब डीप फ्राई करने के लिए एक पैन में ज़्यादा रिफाइंड ऑयल गरम कर लिया है। अब इसमें एक एक करके कोट किया हुआ चिकन को डाल के अच्छे से फ्राई कर लूँगी। चिकन को मीडियम फ्लेम में चारों तरफ अच्छे से फ्राई कर लूँगी। चिकन चारों तरफ अच्छे से फ्राई हो गया। अब इसको ऑयल से स्ट्रेन करके एक प्लेट में निकाल लूँगी। ये रेडी हो गया kfc style fried chicken. अब इसको गर्मा गर्म सर्व करना है। Thanks for watching.